नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Dharma Sanmarg. ज्योतिष शास्त्र में कुछ ऐसे कार्य के बारे में बताया गया है जो शाम होने के बाद तो भूल बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए, भूल कर भी नहीं करना चाहिए, क्योंकि सूर्यास्त के बाद कुछ कार्य ऐसे हैं जिसको करने से स्वास्थ्य की ही समस्या नहीं बल्कि धन की भी समस्या और आर्थिक समस्या, यहाँ तक कि कर्जों में फंसने की भी चांसेस बढ़ जाते हैं। हर कोई चाहता है कि जीवन में ढेर सारा पैसा हो, इसलिए शाम जैसे ही हो जाए किसी को भी उधार पैसे मत दीजिए। पहला नियम यही है, क्योंकि अगर शाम के समय या शाम खत्म होने के बाद, अंधेरा होने के बाद उधार देते हैं तो वो पैसा कहीं ना कहीं आपके लक्ष्मी को भगा ले जाता है आपके घर से। और शाम के समय सूर्यास्त जब हो रहा है उसमें सोना भी नहीं चाहिए, भोजन भी नहीं करना चाहिए, क्योंकि ऐसा करना अशुभ माना जाता है। कहा जाता है कि स्वास्थ्य की ही समस्या नहीं बल्कि जीवन में धन की कमी भी होने लगती है, क्योंकि ये समय भगवान का समय है और भगवान इस समय घूमते हैं, देखते हैं उनका भक्त क्या कर रहा है इस समय। इसलिए शाम होने के बाद खाना खाने और सोने से बचिए। अब देखिए, शाम के समय एक और चीज़ है, जैसे कि नाखून नहीं काटने चाहिए। बाल और नाखून तो बिल्कुल भी नहीं, बाल भी नहीं कटवाना है, ऐसा करना भी अशुभ होता है। जीवन में नकारात्मक प्रभाव बढ़ जाता है, धन की परेशानी मुश्किलें परेशान करती है। घर में झाड़ू पोछा भी नहीं करना चाहिए। बहुत सारे लोग शाम के समय भी घर में झाड़ू पोछा करते हैं, ऐसे में कभी भी सूर्यास्त के बाद झाड़ू पोछा ना करें, धन की हानि होती है, क्योंकि माना जाता है सूर्यास्त के बाद झाड़ू पोछा करने से घर आई लक्ष्मी भी वापस चली जाती है। इससे धन का अभाव होने लगता है, व्यक्ति कर्ज में फंस जाता है, इसलिए ऐसा भूल कर भी मत कीजिए। दान भी नहीं करना चाहिए सूर्यास्त होने के बाद, खासकर दान में जैसे कि चावल का दान, दही, दूध, घी और लहसुन प्याज तक का भी दान नहीं करना चाहिए। नहीं तो क्या होता है ना, आपके घर में भौतिक सुख, प्रेम, धन सब कुछ खत्म होने लगता है, खासकर सुख समृद्धि चली जाती है। और लहसुन प्याज का दान करते हैं या कोई मांगने आ गया आप उसको दे देते हैं तो क्या होता है, आपका निगेटिव हो जाता है rahu ketu, और निगेटिव rahu ketu जीवन की मुश्किलें बढ़ाता है। शाम के वक्त भूल कर भी झगड़ा लड़ाई ना करें घर में, चाहे जो भी हो जाए, क्योंकि शाम के वक्त अगर आप घर में झगड़े लड़ाई करते हैं तो यकीनन लक्ष्मी रूठ जाती है और भोजन तो बिल्कुल भी नहीं खाना है। शाम के समय देखिए जब घर में गंदगी तो पहले से ही आप सफाई करें, पर शाम के समय बहुत सारे लोग होते हैं फुर्सत नहीं है, चलो मकड़ी के जाले वगैरह साफ करें, ऐसा आप मत कीजिए। और शाम के होने के बाद कोई भी व्यक्ति सुई धागा आपसे मांगने आता है तो बिल्कुल भी मत दीजिए। और दिन में अगर आता है सुई धागा मांगने तो एक तो सुई के अंदर धागा पिरो कर ही दें और हाथों हाथ भूल कर भी मत दें सुई धागा। और दूसरी बात, जब आपको वापस कोई करे सुई धागा तो धागा पिरोया हुआ ही सुई आप उससे वापस लें और हाथों में हाथ मत लीजिए, बल्कि उसको बोलिए कि रख दे, आप उसका ले लें। शाम के समय कोई भी महिला की बहू बेटी हो, किसी का भी अपमान ना करे, अपशब्द ना बोलें, नहीं तो लक्ष्मी रूठ जाती है। तो ऐसा करने से भी बचिए। और छोटे बच्चों को जहाँ तक संभव हो रोने मत दीजिए शाम के वक्त, क्योंकि ढलती शाम कुछ ऐसे कार्य हैं जो करने से बरकत चली जाती है। तो छोटे बच्चों को रोने भी नहीं देना है, क्योंकि ऐसा करने से भी जीवन की मुश्किलें बढ़ती है। तो ऐसा नहीं है कि आप पूजा पाठ में समय लगाए हुए हैं, बच्चे रो रहे हैं और शाम के समय जैसे दिया बाती आप करते हैं तो तुलसी में जल मत दीजिएगा, वरना लक्ष्मी रूठ जाएगी। और ना ही किसी का अपमान करें, बड़े बुजुर्ग का अपमान करना, कीड़े मकोड़े को मारना, किसी को आप किसी चीज़ से मारकर भगा रहे हैं, तो शाम के वक्त कौन जाने किस रूप में लक्ष्मी आई है, तो भगाना भी नहीं है। और उम्मीद है समझ में आ गया होगा। धन्यवाद।